ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक चमत्कारी बीज मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ, जिसका प्रयोग करने से किसी भी रोग या बीमारी का नाश किया जा सकता है। यह एक सिद्ध मंत्र है, इसलिए इस पर सिद्धि हासिल करने की आवश्यकता नहीं है और बिना किसी पूजा विधि से तुरंत इसका इस्तेमाल किसी भी रोगी को रोग से आराम देने के लिए किया जा सकता है। अगर साधक खुद रोगी हो तो वह इस बीज मंत्र का प्रयोग खुद पर भी कर सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। तंत्र के मुताबिक इस मंत्र को सिर्फ एक बार बोलने से रोग या बीमारी को नष्ट किया जा सकता है। कृपया एक चीज़ का ध्यान रखें कि जो जानकारी मैं आपको इस चैनल द्वारा दे रही हूँ वह प्राचीन विश्वसनीय तंत्र पर आधारित है और यह बेहतर होगा कि अगर आप बीमारी से पीड़ित हो तो अपनी दवाइयाँ और डॉक्टरी इलाज के साथ-साथ इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हो। एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि जितनी तीव्रता से आप इस मंत्र का प्रयोग करोगे उतनी ही जल्दी इसका असर दिखाई देगा। अब मैं आपको इस मंत्र प्रयोग के विधि के बारे में बताने जा रही हूँ। विधि अत्यंत सरल और आसान है। आपको थोड़े से पीले रंग के सरसों के बीज अपने हाथ में लेकर एक बार पूरी एकाग्रता से इस मंत्र को बोलना है और फिर उन मंत्र अभिमंत्रित सरसों के बीज को रोगी के बदन पर छिड़कना है। अगर आप खुद बीमार हो तो इसका प्रयोग आप अपने ऊपर भी कर सकते हो और मंत्र बोलकर आप सरसों के बीजों को आप अपने खुद के बदन पर छिड़क सकते हो। यह मंत्र प्रयोग करने के लिए आपको सरसों के थोड़े से बीज लेने हैं। केवल 10-12 सरसों के बीज लोगे तो भी चलेगा।
अब मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। ओम श्रोम ह्रीं ह्रीं रह रह फट स्वाहा। मंत्र फिर से सुनिए। ओम श्रोम ह्रीं ह्रीं रह रह फट स्वाहा। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।